एशु के नाम में आज भी सवेरे हमें एक साथ परमेश्वर के साथ भी आपके साथ भी संगती करने के लिए परमेश्वर ने अनिमती दी हमकी करना और दया हमेशा हमारे उपर में है हम परमेश्वर एशु का धनेवाद करते हैं और आज हमारा एक स्पेशल मीटिंग शुरू हो रहा है आप लोग प्रार्तना कीजिएगा आपका प्रार्तना बहुत बहु मुद्य तो आज सवेरे भी हम टाइम अलोन विद गौड परमेश्वर प्रभू के साथ एक सवेरे शुरू करने में परमेश्वर के साथ अगर शुरू करें तो उस दिन में पूरा सब कुछ के लिए आशीश जिस तरह हमारा मोबेल का चार्ज चला जाता है तो हम चार्ज गरते हैं इसी तरह हर समय परमेशर के साथ अगर चले तो आप फुल चार्ज में रहें तो आज देखते हैं आज का क्या Time Alone with God डायरी में लिखा है आज का Time Alone with God डायरी में आज का बचन आज तेरा तारिक है और आज तेरा तारिक को वही एजरिकेल के किताब में कल हम 26 पड़े थे 36 के 26 टाइम अलोन विद गॉड जो पहले हमें देख रहे हैं यह डायरी हमारे यहीं पर हमारे चर्च में कलीसिया में फ्रिंट किया जाए पर इसकी वचन और एक-एक दिन का स्टेटमेंट जो होता है मने की जैसे हम प्रचार कर रहे हैं उसके बीच हम जो बोलते हैं वो भी आता है इसके लिए यह हम नहीं डालते हैं तो हर एक दिन का वचन उस दिन के लिए जो पाश्रकता है सोचने के लिए और जो हम परमिश्र के साथ बैठते हैं तो ऐसे ही पढ़ लेते हैं इसमें थोड़ा हैता है कि वो वचन के दुआरा हमें एक और बार सोचने और याद हम कौन है वो दिलाने के लिए मदद करता है तो आज यहिश्केल के किताब में भविश्यत्वा में 36 के 26 के 20 27 वापर 27 वापर मैं अपना आत्मा तुमारे भीतर देखर ऐसा करूँगा कि तुम मेरी विधियो पर चलो और मेरे नियमों को मानकर उनके अंसार करोगे एक और बार पढ़ेंगे यहिश्केल के किताब चैप्टर 36 और वर्स 27 मैं अपना आत्मा तुमारे भीतर देकर ऐसा करूँगा कि तुम मेरे विधियो पर चलोगे और मेरे नियमों को मानकर उनके अंसार करोगे यह भी एक भविक्षवानी है कि मैं मेरी मैं मैं अपना आत्मा तुम्हारे अंदर में डालेंगा यह परमेश्वर के क्रोश पर मरने और जी उठने का परिनाम है हम कई बार भूल जाते हैं कि पप एशु मसीह के जी उठने से पहले और जी उठने के बाद यह दोनों दो तरीके से परमेश्वर हम से विवहार करते हैं या भी डील स्विद्धास परमेश्वर के परमेश्वर एशु के जी उठने से पहले किसी के भी अंदर अवित्रात्मा आके बस नहीं सकता था मेरे अपने आत्मा को तुमारे अंदर डालेंगे यह हुई ने सकता था क्यूंकि परमेश्वर के लहु एशु के लहु से धो डालने का परिनाम था कि हम धार्मिक हुए और सब श्राप हम से हट गया कई कोई लोग ऐसे बोलते हैं और सोचते हैं कि पीडियों के श्राप मेरे उपर में है पर वो श्राप जो पीडियों के उपर थे वो हमारे से निकल गया है हट गया है और आप नए पीडि हैं क्यूंकि आप नए सृष्टी बन चुके हैं और नए सृष्टी के बनने पर आज पवित्रात्मा हमारे अंदर आके बस गया है अपना घर बना दिया है वही है आज आज ऐसे के भविश्वानी कर रहा है कि उन दिनों मैं मेरे अपना आत्मा परमेशर बोल रहे हैं मेरे अपने आत्मा तुम्हारे अंदर डालेंगे और मेरे विधियो में हम तुम्हें चलाएंगे चलने के लिए आदेश देने दे रहे हैं क्योंकि कोई भी चल नहीं सकता परमेशर की विधियों पर परमेशर का जो जो कमैंड्मेंट से उसके हम नहीं चल सकते हैं इसलिए परमेशर क्या किये खुद ही अप मेरे अंदर में आ गये और हमें विधियों में चलाने लगे इसलिए गलातियों के किताब में उसका तीन तेरा में ऐसे लिखा है मसीह ने जो हमारे लिए श्रापित बना हमें मोल लेकर व्यवस्था के श्याप से चुडाया क्योंकि लिखा है जो कोई कांट पर लटकाया जाएगा करूश पर लटकाया जाएगा वह श्रापित है जो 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 करूश पर लटकते हैं वो श्रापित है ऐसे लिखा है इसलिए यह इसलिए हुआ कि अब्रहाम के आशीश मसीह एशु में अन्य जातियों तक पहुँचे और हम विश्वास के द्वारा अब आत्मा को प्राप्त करे जिसकी प्रतिक्या हुई है यहां अब्रहाम के आशीशों नहीं लिखा है आशीश अब्रहाम का आशीश क्या था अब्रहाम का आशीश था कि परमेश्वर विश्वास के द्वारा पिता परमेश्वर जो बोले वो उनको विश्वास किये उसी लिए उनको धार्मिक ठहराया गया ना कि वो कुछ किये आज परमेश्वर एश्व हमारे लिए करूश पर श्राप बन गए ताकि विधियों का जो जो श्राप था उससे हमको चुटकारा पाड़ा पूरा चुटकारा एक बार हमेशा के लिए आपको बहुत ही ह्याव से बोल सकते हैं अब हम श्रापित नहीं है कोई श्राप मेरे उपर नहीं है हम आशिशित है और ये आशिश है धार्मिक ठहरा दो वचन आप यहाँ पर पढ़िएगा एक तो चौदा है और एक उनतीस है उनतीस में इसे लिखा है और यदि तुम मसीहा के हो तो अबरहाम के वंच और प्रतिक्या के अनिसार वारिस भी हो गए हो दो है एक आशिश मिला दूसरा जो जो अबरहाम को बोला गया था उसका वारिस भी हो और उस प्रतिक्या के अंदर में सबसे बड़ा एक प्रतिक्या था कि परमेश्वर का आत्मा पवित्रात्मा हमारे अंदर में आके बस जाएगा हमारे अंदर आज पवित्रात्मा मने क्या परमेश्वर ही बसे हैं इसलिए योहना के सुसमाचार में एशु ने बोला यहना के किताब चौदा पर्द और उसके दस्वे क्या तुम विश्वास नहीं करते कि कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में हैं यह बातों जो मैं तुम से करता हूँ अपने ओर से नहीं करता परन्तु पिता मुझ में रहकर अपने काम करते हैं जो जो हमें सुन रहे हैं जादे अधिकतर तरक में जो अधिकतर जो सेवकाई में हैं आपका परिश्रम नहीं है यह अंदर में पिता परमेश्वर बैठके बसके अपना काम कर रहे हैं और उसके बाद एश्यू ऐसे बोलते हैं उसके बारवपद में मैं तुम से सच सच कहता हूँ एश्यू तो सच बोलते ही हैं और उसके बाद अगर दो बार बोले सच सच बने वो टल नहीं सकता करता हूँ कि जो मुझे पर विश्वास कर रखता है मैं ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा वरन इससे भी बड़े काम करेगा क्योंकि मैं पिता के पास जाओंगा एश्यू के मृत्यू के बाद जी उठने के बाद आज एश्यू पिता परमेश्वर के बाए और बैठे हैं in the seated in the right hand of God तो सोचिए आपका और हमारा जीवन पराजित हो ही नहीं सकता है हम जानते हैं कई प्रोड़क्ट हम कई वस्तोवे हम खरीते हैं जो कि waterproof है जब पानी गिरता है तो वो पेंट लगा देते तो फिर पानी नहीं लगता है कोई fireproof है आग ना लगे तो ऐसे इसे दरवाजे हैं जिस पर आग लगता है नहीं fireproof उसी तरह हम failure proof बन गए हैं क्योंकि हमारे लिए पिता परमेश्वर के बाहे हो राइट हैं एशू बैठे है हमारे लिए बैठे है महायाचक के जैसे हमारे लिए और प्रतुई में एक जैवन्स जीवन के लिए मेरे अंदर पवित्रात्मा हमें चलाने के लिए भी बैठे हैं अब सूचिए पिता परमेश्वर हमसे प्रेम करते हैं उसलिए वो एशू को अपने साथ बैठाए हैं हमारे लिए पिता हमसे प्रेम करते हैं इसलिए एशू को बठाए और मेरे अंदर में है अवित्रात्मा हमें सच्चे मार्क में विध्यों में चलाने के लिए अब क्या आपका और हमारा जीवन पराजित हो सकता है कभी नहीं आपके जीवन में उन्नती सभी छेत्र में होगा पारिवारिक शारीरिक आर्थिक मानसिक सभी छेत्रों में उन्नती होना ही है क्यूं क्यूंकि जो जो श्राप के द्वारा अंधकार के द्वारा आपके जीवन में था वो हट चुका है हटने वाला नहीं हट चुका है पस एक ही काम करना है मिश्वास करना है कि यह हमारे लिए हैं अब देखे जाते जाते एशु क्या बोल रहे हैं मैं पिता यह सोला पद है यहोना चाओदा का सोला पद आप सुचेगा कि यहोना तेरा चाओदा शत्रा यह चार बहुत ही इंपॉर्टन्ट है बहुत ही इसमें रहस्य चुपा हुआ है तो यहां लिखा हुआ है सोला में मैं पिता से विनती करूँगा कौन एशु और वो तुम्हें एक और सहाइग देगा कि वह सरवदा तुम्हारे साथ रहे सरवदा दाविद के जैसे नहीं जो के रोते हुए बोला पवित्रात्मों को हमसे मत लेना क्योंकि एशु के जी उठने के पहले पवित्रात्मा किसी के भी अंदर नहीं बसा था वो आता था और जाता था और जब पवित्रात्मा आता था तब वो बहुत ही सामर्थी से काम करते थे और पवितरात्मा चला जाता था तो उनसे कुछ नहीं होता है उसलिए दावीद के जीवन में, दाओद के जीवन में वो बोल रहे हैं पवितरात्मा को हमसे मत लीजिए लगा पर आज ऐसा नहीं है आप अगर पवितरात्मा से बोले हमको आपको आपके प्रार्तना करने से या आपका अच्छा होने से हम नहीं आये है एश्यू ने पिता से पूछा और उसलिए पिता ने हमें भेजा है आपको सहायत करने, आपके साथ चलने और आपको सब विधियों में चलाने के लिए आप नहीं भी बोलेंगे तो भी हम आपके साथ चलेंगे क्योंकि आप नहीं बोले थे आप नहीं मांगे थे एशु ने मांगा इसलिए हमाए क्या अच्छा कितना अच्छा परमेश्व जो कि चाहते हैं कि आप और हम अपने जीवन में जैवन थो इसलिए फिलिप्र क किताब में पवित्रात्मा में ऐसे लिखते हैं कि हमें जो बल देता है वो परमेश्वर पवित्रात्मा मेरे अंदर में है उनके द्वारा हम सब कुछ कर सकते हैं आज सवेरे आप हम को जब देख रहे हैं एक बात निश्चिन्त रखी कई कई लोग बोलते हैं हम अकेले हैं हमारा सुनने वाला कोई नहीं है हमको अगर कोई होता बच्चे लोग ऐसे सोचते हैं क्योंकि बच्च्वन में हम भी ऐसे सोचे थे कि अगर मेरे पिता होते अगर हमको थोड़ा और पैसा होता अगर दूसरे बच्चेों के जैसे हमको भी कोई होता पर बताने वाला कोई नहीं था अरे तुम्हारे अंदर में परमेश्वर बसा है उनसे बात चीत करो परमेश्वर है उनसे बात चीत करो उनसे संगती करो तो तुम्हारा जीवन बदलेगा और इस पृत्वी पर अनंत काल के साथ इस पृत्वी पर जैवन्त जीवन होगा आर्थिक रूप में, मांसिक रूप में, पारिवारिक रूप में, सब जगा भर पूरी आशिश आपको मिलेगा ऐसा आशिश जो की आप सोच भी नहीं सकते Rabbit उसलिए परमेशर का वचन बोलता है कि जो परमेशर से प्रेम करते हैं उनके लिए रखा गया कोई आँख देखा नहीं है कोई सुन भी नहीं सकता है सुना नहीं है और कोई मनिश्य के हुदे में सोच से भी परे आशीश एशुने हमारे लिए रखा है तो कैसे वो आशीश पाएं चलते चलते में हम बात करेंगे आज सवयरे हम प्राथन करें हे पिता परमेशवर आपका धन्यवा हमें आभी जो देख रहे हैं परमेशवर है और वो हमारे अंदर में एशु के लिहू से धो डालने के कारण धार्मिक तहराने के कारण मेरे अंदर में है, एक, दो, हमारे उपर में कोई श्राप भी नहीं है, क्यूंकि एशु हमारे लिए श्रापित हुए, तीन, इसके कारण हमारा जीवन कभी भी, कभी भी पराजित नहीं होगा, हम उचाई में चड़ेंगे, कभी घटेंगे नहीं, बढ़ते ही जाएंगे, पर्मेशर एशु के नाम में जो जो शारीरिक रूप से रोग के कारण ग्रहिस्त हैं, उनको परिपूर्न चंगाई हो एशु के नाम में, जो जो आर्थिक रूप से हैं, समस्या में हैं, एशु के नाम में वो समस्या हट जाएं, और आर्थिक परिपूर्न स्वादंदर उनको में, हम उसका धन्यवाद देते हैं, इन दिनों में परमेश्वर आपका चमक कार और सामर्थ हर देखने वाले के अंदर, जो एशु को अपने हरदे में नेत्ता देते हैं, उनके हरदे में, उनके जीवन में देखना पाए, परमेश्व का धन्यवाद दो एश्यू के नाम में आमें सो आज जूलाई तेरा तारिक हम एक साथ सोचेंगे और आज जो काम में जा रहे हैं बाहर जा रहे हैं निश्चिंत मन में एक बार सोच से हो जाईए कि आप पराजित नहीं होंगे कि हम क्योंकि हम इस्राइल के बेटे नहीं हैं परमेश्वर के वारिस है और सब हमारे जीवन में भला ही होगा तो कल सवेरे जूलाई चोधा तारिक को फिर हम मिलेंगे तब तक परमेश्वर आपको सब तरह का आशीश में रखे याद रखिएगा आप एश्व को जब बोलते हैं एश्व मेरे खुदे में आके बसिए आपके लिहू से हमें धोईए और नया कीजिए ताकि पवित्रात्मा के हमारे अंदर में बसे ऐसे जब आप बोलते हैं तो आप इसाही नहीं बनते हैं परमेश्वर के राज्य में हो जाते हैं और परमेश्वर के घरवाले हो जाते हैं आपका नाम नहीं बदलना है रीती नहीं बदलना है और जस्त सोचिए परमेश्वर के राज्य में आप रवेश करके क्या क्या का वारिस बन जाते हैं वारिस मने कुछ नहीं करना है, जुड़ता जाएगा, परमेश्य आशीश करे और कल सबेरे फिर मिलेंगे, परमेश्य का, धन्यवाद, चैमसीदी